Hello guys, this is Satyam. Welcome back to my channel Finance Market. Welcome to another video. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ Reliance Communication Limited से रिलेटेड कुछ अवेयरनेस टिप्स। दोस्तों जी हाँ, एक ये इस समय डाउन टर्न पे है, मतलब रिवर्स सिचुएशन में है और इस सिचुएशन में आप सब लोगों को जल्दीबाजी करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसी से रिलेटेड मैं अपनी तरफ से एक टिप्स आप सब लोगों को देना चाहूँगा। तो आगे मैं आपको बताऊँ उससे पहले रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, हिट कर लें, ताकि आने वाली हर वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन मिले और आप उसे सबसे पहले देख पाएँ। दूसरी रिक्वेस्ट ये है दोस्तों कि आप अपने किसी दोस्त को शेयर कर सकते हैं वीडियो, या उनको आप बता सकते हैं मैनुअली कि उनको अगर डीमेट स्लैश ट्रेडिंग अकाउंट अगर ओपन कराना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक लिंक ड्रॉप किया है, उस लिंक को क्लिक करके UPSTOX के अंदर अकाउंट ओपन कराया जा सकता है। ऑलराइट, तो दोस्तों अब मैं बात करता हूँ Reliance Communication Limited की। तो देखिए, Reliance Communication Limited अभी देखिए लास्ट में इसको पाँच छः दिन से ऑब्जर्व कर रहा हूँ, तो थर्टीएथ अप्रैल या जी हाँ दोस्तों थर्टीएथ अप्रैल को इसमें 1.10 के बाद से रिवर्स डायरेक्शन शुरू हो गई थी और उसके बाद में मैंने आपको बताया था कि आपको यहाँ पे जल्दीबाजी नहीं करनी है। लेकिन अब देखिए उस समय पॉइंट नाइन फाइव से लेके वन पॉइंट ज़ीरो फाइव के बीच का अपर सर्किट था और लोअर सर्किट था, लेकिन आज की स्थिति ये है कि ये 0.80 जो कि आज के इसके लोअर प्राइस बैंड लगा हुआ था और अपर प्राइस बैंड आज का लगा हुआ था 0.90 का, जिसमें से 0.80 आज इसका लोअर प्राइस बैंड है जो कि हिट हो चुका है। आप देख सकते हैं 0.80 पे अभी करंटली ट्रेड हो रहा है, जिसमें टोटल वॉल्यूम अभी तक ट्रेडेड हो दोस्तों 3.5 मिलियन या फिर यूँ कहिए कि thirty five lakh twelve thousand five hundred forty six total ये इसमें ट्रेडेड वॉल्यूम है। और इसमें अभी करंटली 0.05 पैसे अपने लास्ट क्लोजिंग प्राइस से यानी 0.85 से नीचे है। हालांकि आज ये ओपन होता है 0.80 पे ही, जी हाँ, और वही इसका लो है, वही इसका हाई है। Alright, if you talk about market cap of this scrip then this is 221.24। जी हाँ दोस्तों, 221.24 करोड़ रुपए है ये इसकी मार्केट कैप है। अब मैं आपको बात करता हूँ फेस वैल्यू की दोस्तों, तो ये है 5.00। इंडस्ट्री का पीई रेशियो दोस्तों 0.19 का हो चुका है, बीटा दोस्तों 0.49 का है।
अगर आप पूछेंगे कि यहाँ डिलीवरी परसेंट कितना है तो दोस्तों बताना चाहूँगा आपको सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी परसेंट यहाँ पे 93.43 परसेंट उठाई जा रही है। जी हाँ, अप्रॉक्सीमेट 100 परसेंट। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद if you talk about returns की, तो मैं आपको रिटर्न प्रोफाइल इसका दिखाना चाहूँगा। If you talk about one month then this is zero sorry twenty three point zero eight percent है। अगर आप तीन महीने की बात करेंगे तो आपको ज़ीरो परसेंट मिलेगा। If you talk about six month तो इस केस में आपको 14.29 परसेंट का मिलेगा। अगर आप एक हफ्ते का देखेंगे तो minus five point eight eight percent है। अगर आप एक साल का देखेंगे तो minus fifty six point seven six percent है। ओके, अब दोस्तों इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूँगा इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न में, जो कि अभी तक 2020 का अपडेटेड वर्जन तो नहीं है, लेकिन जो भी है मैं आपको बताना चाहूँगा सब्सिक्वेंटली क्वार्टर दर क्वार्टर दिसंबर 18, फिर मार्च 19, फिर जून 19, फिर सितंबर 19, ये चार हमने जो क्वार्टर्स बताए हैं, इन चार क्वार्टर्स में प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है वो 53.08 परसेंट है, फिर 22 परसेंट होती है, फिर 22 परसेंट होती है, फिर 10.48 परसेंट रह जाती है। अभी इसके बाद सितंबर के बाद दिसंबर क्वार्टर और मार्च क्वार्टर, टू क्वार्टर्स का डेटा अभी यहाँ पे मिसिंग है, अवेलेबल नहीं है। अवेलेबल होगा तो मैं आपको बताऊँगा। तो आप देख सकते हैं कि प्रमोटर्स का होल्डिंग जो पैटर्न है वो डाउन होता जा रहा है, डिक्रीज़ होता जा रहा है और इसके ठीक उल्टा चलता जा रहा है अदर्स की होल्डिंग पैटर्न में। जैसे कि अदर्स की कैटेगरी में स्मॉल इन्वेस्टर्स, रिटेल इन्वेस्टर्स, छोटे मोटे जो होती हैं जितने भी होते हैं सब आते हैं। तो आप देख सकते हैं कि सेम जो क्वार्टर्स मैंने आपको अभी डिस्कस किए, चार क्वार्टर्स, दिसंबर 18, मार्च 19, जून 19 एंड सितंबर 19, यहाँ पे रेस्पेक्टिवली देखिएगा 23.62 परसेंट था, फिर 37.96 परसेंट होता है, फिर 50.58 परसेंट होता है एंड then 50.80 percent होता है। फिर इसके बाद आपके पास दिसंबर क्वार्टर और मार्च 2020 का, मतलब ये लास्ट के दो क्वार्टर्स का अभी तक हमारे पास डेटा अवेलेबल नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि अदर्स की कैटेगरी वाले जितने लोग हैं उनका जो हिस्से, उनकी जो हिस्सेदारी है दैट इज़ गेटिंग इंक्रीज्ड, वो बढ़ती जा रही है। तो आप यहाँ से एक, एक सिचुएशन आप इमेजिन कर सकते हैं कि ओवरऑल इस कंपनी में रिटेल इन्वेस्टर्स या यूँ कहिए कि जो अदर्स कैटेगरी के इन्वेस्टर्स हैं उनकी you know उनमें वो उनके अंदर हिस्सेदारी सी बढ़ती जा रही है। मतलब घुमा फिरा के ये देखें तो प्रमोटर्स के हाथ से कंपनी ऑलमोस्ट निकल चुकी है, क्योंकि जितना परसेंट अभी तक बचा है, जितना शो हो रहा है, उसका 46.29 परसेंट तो प्लेज्ड है। और इसमें if you talk about MF की यानी म्यूचुअल फंड्स की, तो 0.01 परसेंट की इनकी भी हिस्सेदारी है, जो टोटल डी I Is की होती है उसका 0.001 परसेंट है, जो कि 5.05 परसेंट है सितंबर 2019 डेटा का, जिसका 0.01 परसेंट एम एफ के पास है, यानी म्यूचुअल फंड्स के पास है। अब मैं आपको बात करता हूँ दोस्तों जल्दी का जो भी काम होता है वो शैतानी का काम होता है। जी हाँ दोस्तों, जल्दी का काम शैतानी का काम होता है। किसी ने सही कहा है। अगर आप यहाँ 0.80 पे अभी अगर आप जोश में आ करके इसमें अगर सपोज़ करिए कि आप बाई कर लेते हैं और आने वाले एक हफ्ते के अंदर 0.80 से स्लिप करके सपोज़ करिए 0.60 पे चला जाता है, फिर आप क्या करेंगे? फिर आपके पास पछताने के अलावा कुछ नहीं रहेगा, रिग्रेट करने के अलावा आपके पास कुछ भी नहीं रहेगा। फिर आप सोचेंगे बैठ के कि काश मैंने 0.70 तक ले लिया होता, 0.65 पे ले लिया होता। इसीलिए मैं कह रहा हूँ, और ये भी मैं बताना चाहूँगा 0.60 कोई मैं भविष्यवाणी नहीं कर रहा हूँ, 0.60 से नीचे भी जा सकता है, यानी 0.45, 0.40, 0.50 तक भी जा सकता है। सो बी केयरफुल, यहाँ पे आपको केयरफुल रहना है, नज़र आपको बना के रखना है, बिल्कुल टकटकी लगा के रखना है। समझ रहे हैं बात को? जल्दी का काम शैतानी का काम होता है, आपको यहाँ जल्दीबाजी नहीं करनी है। You have to be very careful about this. But इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप इसको जल्दीबाजी में आकर के जोश में ख़रीद लें और फिर बाद में रोना शुरू कर दें, तो इससे नहीं होता है ना। आपको यहाँ पे किस पॉइंट पे आप अपना काम कर रहे हैं दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। आई होप कि आप average out करने के पर्पज़ से इसमें अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो उसमें भी आपको बहुत सावधानी से एक सूटेबल पॉइंट पे आपको आके बाय करना होगा। मैं नहीं कह रहा हूँ कि आप अपने आ, इसकी लोवेस्ट पॉइंट पे आप एग्जैक्टली जाके बाई कर लें, ये तो पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि बहुत मुश्किल है, है ना। कोई नहीं जानता है कि आने वाले एक, एक दिन में या दो दिन में क्या होने वाला है। No one is, no one knows hundred percent, right. But उसके नियर बाई में 0.05, 0.10 की गैपिंग पे लेकर के मैं इसको बताना चाहता हूँ, आप चाहें तो कर सकते हैं, ओके। तो this is best way to deal right with this. तो यही आप सब लोगों को मुझे क्लियरली समझाना था। आई होप आपको ये कंटेंट अच्छा लगा होगा, वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लें ताकि आने वाली हर वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन मिले और आप उसे देख पाएँ। See you guys next time in my next video. Till then, goodbye.